तो Hello friends अज़ हम बात करने वाले हैं जो हमारे पास मुबाइल फोन है इसी से हम charge करेंगे और आपकी जो original data cable है उसही के इसतमाल से हम इसको charge करने वाले है original charger और original data cable से हम जो हमारा phone है उसके नदर छेजार मेज की बैटरी है उसको करने वाले हैं चार्ज और देखेंगे कितना टाइम लगता है हमारे जो 6000 mh की बैटरी है हमारे फोन की उसको चार्ज होने में हमारा जो हडाप्टर है उसको और हमारी डेटा केबल को आपस में कनेक्ट कर लेते हैं हमारा जो हडाप्टर है या चार्जर आप बोल सकते हैं चार्जर को प्लक में लगाने के बाद हम जो पिन है वो हमारे फोन में लगा लेंगे तो हम जो है पिन हमारे फोन में लगा लेंगे तो अभी आप देख सकते हैं मैं मेरे फोन में पिन लगा लूँगा इससमें देख सकते हैं मेरा जो फून हे वो 6% चार्झ है अभी तो अभी हमारा फून जो है 6% चार्च तो 6% से 100% चार्च होने में हमारे फून को कितना टांब लगता है वो हम बता देंगे बैटरी के सेक्षन में आगए हूँ आप देख सकते हैं 6% हमारा फोन अभी चार्ज है तो अभी आप देख सकते हैं हम पिन लगा लेते हैं पिन लगाने के बाद जो अभी मैंने पावर वगेड़ा एक्टिव नहीं किया है पावर में तभी एक्टिव करूँगा जब मैं स्टॉप वोच आप देख सकते हैं जो फोन हमने रखा और यहां से मैं इस टॉप वोच को एक्टिव कर दिया है तो अभी आप देख सकते हैं हमारा जो फोन है वो चार्ज होना स्टार्ट हो गया है और वीडियो को भी हम थोड़ा फास्ट फोरवर्ड कर देते हैं वीडियो को फास्ट फोरवर्ड करने के बाद आप देख सकते ह हो गया है और हमारा जो फोन है वो एक परसंट हो गया है, साथ परसंट हो गया है, और हम एक बार जो हमारे पास temperature मशीन है हम उससे temperature और देख लेंगे भी low बता रहा है, तो थोड़ा सा phone को होने दिते हैं charge, वीडियो को करते हैं fast forward और उसके बाद हम देखेंगे temperature भी कि कैसा temperature आता है हमारा जो phone है और कितना time लगता है हमारे phone को charge होने में तो फटाफट पर वीडियो को काफी fast कर दूँगा अच्छ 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 आच्छ अच्छ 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 तो फ्रेंट्स हमारा जो phone है वो 99% हो चुका है charge करीब एक घंटे 15 मिनिट हो चुके हैं और अब एक परसेंट ही बचा है हमारे phone को charge होने में तो देखते हैं फाइनली हमारे phone को कितना लगता है time 100% charge होने में आप देख सकते हैं 100% हमारा phone charge हो चुका है मैं plug को off कर देता हूँ अब इसका temperature वगेरा भी हम देख लेंगे कि इसका हमारे phone का temperature हो कितना आया है तो अभी आप देख सकते हैं temperature 97.3 बता रहा है तो इसके इसाब से हमारा temperature 36 degrees Celsius है बकी back side का देख लेते हैं back side में हमें 36 degrees Celsius टेंपरेचर जो है बता रहा है तो morning के time में हमारा phone है हमने charge किया है तो थोड़ा मोसम भी काफी ठंडा है इस वज़े से जो temperature है वह जो काफी कम बता रहा है हमारा adapter भी हम निकाल लेते हैं और उसका temperature measure कर लेते हैं तो आप देख सकते हैं इसमें जो temperature आ रहा है वह 101 आ रहा है तो जैसा कि आप देख सकते हैं 101 बता रहा है मतलब 38 degrees Celsius हमारा जो adapter है वह हीट हो गया हमारा charger जो है 38 degrees Celsius पे हीट हो गया हमारा phone मैंने बताई दिया था 36 है तो यह ठीक आके पर चार्ज करने में इतना तो चार्जर हीट हो जाता है बाकि आपका phone भी काफी बढ़िया है और काफी सही चार्ज हुआ है phone मुझे काफी अच्छा लगा इसकी चार्जिंग स्पीड है काफी अच्छी लेगी हमने 55,000 की एमेच की बैटरी वाले फोन को इसने एक घंटा 15 मिनट 30 सेकंड में चार्ज कर दिया आपको कैसे लगी चार्जिंग टेस्ट हमें जरूर बताईएगा तो हेलो फ्रेंड्स तो यह वीडियो कैसी लगी आपको हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताईएगा बाकि ऐसी और इंट्रेस्टिंग व कर दो